जय हिंद दोस्तों, मैं अनुराग और आशा करता हूँ आप भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Chrome browser को आप किस तरह से इसकी परफॉर्मेंस इंक्रीज़ कर सकते हैं और किस तरह से उसको परफेक्शन के साथ स्पीड अप कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। दोस्तों सबसे पहले क्या होता है कि जब आप Chrome browser में अपनी प्रोफाइल से लॉगिन करते हैं तो वो अगर आप एक या दो आईडी से लॉगिन करते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर आपके पास जैसे आपने पाँच या छः या उससे ज़्यादा आईडी से लॉगिन कर रखा हो तो इसमें क्या होता है कि जब आप इनसे लॉगिन करते हैं तो इनकी प्रोफाइल क्रिएट हो जाती है सबकी अलग-अलग, और उसमें ब्राउज हिस्ट्री, ब्राउज, बुकमार्क्स और डाउनलोड्स ये सब अलग-अलग क्रिएट हो जाते हैं और इनकी प्रोफाइल बहुत हैवी हो जाती है। तो आपको जब ज़रूरत हो तभी आप लॉगिन करें और उसको साथ-साथ लॉग आउट कर दें। इस, इससे आपकी जब आप लॉग आउट करेंगे तो आप कैशे क्लियर करेंगे तो वो सारी उसकी हिस्ट्री जो है वो सारी क्लियर हो जाएगी। इसके अलावा एक लास्ट जो होगा वो एक्सटेंशन होता है। एक्सटेंशन आप जैसे browser में किसी भी चीज़ की सपोर्टिंग एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लेते हैं, अगर आपको लगता है कि कोई एक्सटेंशन आप यूज़ नहीं कर रहे हैं काफ़ी टाइम से तो उसको हटा दें, तो इससे भी आपकी परफॉर्मेंस स्पीड अप होती है। प्लस इसके बाद अगर आप browser पे जैसे भी कुछ डाउनलोड करते हैं तो आप उसको भी क्लियर कर सकते हैं। क्लियर करने से सारी मतलब इसकी प्रोफाइल जो है लाइट हो जाती है और वो फ़र्क पड़ता है उस पर। बुकमार्क्स आप कोशिश करें कि बुकमार्क्स जो हैं वो कम से कम हों आपके प्रोफाइल में, क्योंकि जितनी ज़्यादा प्रोफाइल होंगी, जितने ज़्यादा बुकमार्क्स होंगे वो browser को स्लो कर देता है। तो दोस्तों इस तरह से आप ये स्पीड अप कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा दोस्तों आप सेटिंग्स में जाएं, सबसे पहले सेटिंग्स में जाएं, थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे, browser में सेटिंग में जाएं, सेटिंग में प्राइवेसी एंड इसमें आप ऑल टाइम हिस्ट्री क्लियर कर लें, ब्राउजिंग डेटा क्लियर कर लें। इसके बाद परफॉर्मेंस में चले जाएं, यहाँ पे मेमोरी सेवर ऑन कर लें। मेमोरी सेवर बेसिकली ये होता है कि जब आप browser में ब्राउज करते हैं और टैब काफ़ी सारे ओपन हो जाते हैं तो वो जो करंट वर्किंग टैब्स होते हैं आपके, उसी के अंदर आपकी मेमोरी यूज़ करता है, और जो जो टैब्स जो बंद हैं अभी उनकी मेमोरी जो कैमरे रैम यूज़ हो रही होती है वो उनको उससे फ्री कर देता है, और इस तरह से आपको मतलब थोड़ा सा स्पीड अप मिल जाती है उसमें जो करंट आपके टैब्स होते हैं। इसके अलावा आप प्री लोडेड पेजेस को भी आप ऑन कर सकते हैं कि जो आपने browser बंद करने से लास्ट टाइम जब आपने browser ऑन किया था तो जो पेजेस लोड किए थे अगर वो दोबारा से आप रिक्वेस्ट करते हैं उनके लिए तो वो एकदम जल्दी से ऑन हो जाते हैं। तो इस तरह से आप ये एक दो सेटिंग कर सकते हैं इसमें। browser को अच्छी तरह से मूव करने में आपको बाकी सिस्टम की भी पर ओवरऑल परफॉर्मेंस भी यूज़ होती है कि जैसे आप अपने सिस्टम की परफॉर्मेंस जो है, अगर आपकी हार्ड ड्राइव 50-50% तक खाली होती है तो सिस्टम परफॉर्मेंस ठीक रहती है। कैशे क्लियर करते रहें रेगुलर, तो उससे भी फ़र्क पड़ता है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल सब्सक्राइब कर लें और शेयर कमेंट एंड लाइक करें अगर वीडियो अच्छी लगती है तो। और मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।